नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी का चिरपरिशे दोस्तों पस्तित हूँ आप सभी की सेवा में एक बहधिम हतो पूर्ण जानकारी को ले करके जिहां क्या होता है सुबह बासी मुह गर्म पानी पीने से जानकर आपको हैरानी होगी और आप इस फायदे को जानकरके जरूर हर सुबह गर्म पानी पीएंगे पानी हमारे स्वास्थी का एक खास हिस्सा है स्वास्थी की दृष्टी से देखा जाए तो रोजाना आठ से दस ग्लास पानी पीना अति आवश्यक है क्योंकि पानी पीने से हमारे शरीर में हड्यों में चिकना हट रहती है और जिससे हमें च इतनी ही होती है जितनी गर्मी में पानी पीते हैं इसलिए आज हम आपको बताते हैं कि ठंड के अंदर पानी को थोड़ा गुंगुना करके पीना चाहिए जिससे पानी के भरपूर मात्रा की पूर्ती होती है और इससे सर्दी भी नहीं लगती है रोज सुबह जल्दी उठकर थोड़ा गुनगुना यानि कि गर्म पानी पीना चाहिए जिससे हमारा पेट भी साफ हो जाता है पानी को अम्रित कहा गया है वास्तों में पानी का कोई वी विकल्प ही नहीं है इस धर्ती पर और हमारे शरीर में 70 प्रतिशत पानी है पानी शरीर के लिए अति अनिवार्य है पानी हमारे शरीर को बहुत से खतरनाक बिमारियों से बचाता भी है पानी हमारी तवचा को मुलायम और चमकदार बनाता है अगर हमें यह मालूम हो कि हमें किस समय कितना पानी पीना है कैसे पानी पीना है तो हमें से किसी को भी समान्य परिस्थिती में डॉक्टर के पास जान आप इसको हमेशा पिएंगे गर्म पानी क्यों पिना चाहिए मेडिकल साइंस के अनुसार नित्य सुबह खाली पेट गर्म पानी पीने से कबज और गैस जैसी पेट की तमाम समस्याएं दूर रहती हैं लेकिन गर्म पानी पीना अति उत्तम है गर्म पानी का सेवन करने से शर आवस्था में चेहरे पर मुहासे पिंपल्स एकने छोटे छोटे दाने फुनसियां एक आम बात है अधिकतर केल मुहासे तहली तवचा पर निकलते हैं अता चेहरे पर क्रीम तेल कोई चिकनाई योगत्तपदार्थ न लगाएं यह हार्मून की गडबड़ी तवचा की सफ आवस्था में अधिक होती हैं हलांके अधिक उम्र में भी इस तरह की समस्या परेशान करती हैं दरसल मुहासे त्वचा में जलन और पिंपल्स होने की स्थिती को कहते हैं इन्हें हाथ से फोड़ने से चेहरे पर निशान पढ़ जाते हैं मुहासे खाने पीने की घलत आदत से भी आपको हो सकते हैं कारण जब पेट अपना काम सही रूप से नहीं करता है जिसकी वजह से जो भी टॉक्सिक बाहर आ जाना चाहिए वो नहीं आ सोफ्ट ड्रिंक्स आइसक्रीम मैधे से बनी हुई चीजों से बचना चाहिए आप गर्म पानी पीने से त्वचा को किल मुहासों और दाग धबों से कैसे दूर रख सकते हैं आये जानते हैं गर्म पानी पीने के फायदों के बारे में जहां गर्म या हलका गुंगुना पानी पीने के चमतकारिक फायदे सुबह जल्दी उठकर गर्म पानी पिने से हमारे शरीर की पाचन क्रिया तेज होती है और खाने का डिकम पोजीशन बढ़ता है सुबह गुंगुना पानी पीने से हमारा वेट कम होता है इससे हमको बहुत ज्यादा मिलता है गुंगुना पानी हमारे शरीर का तापमान सही रखता है यानि कि बढ़ा देता है उम्रे से पहले बुढ़ापा आना यह एक बड़ी समस्या है खास तोर पर यह महिलाओं में देखी जाती है सुबह उठकर गुंगुना पानी पीने से प्रीमेच्योर एजिंग समस्या से बचा जा सकता है उठकर गुंगुना पानी पीने से शरीर के विशाक्त पदार्स तथा टॉक्सीन को बाहर शरीर से निकाल सकते हैं आप इससे हमारे शरीर का सर्कुलेशन ठीक रहता है पानी को उबालते हुए जब उसका चोथाई हिस्सा जल जाए अर्था तीन हिस्सा पानी ही बचे तो ऐसा पानी पीना श्रेष्ट होता है ऐसा गर्म पानी का सेवन हमारे शरीर के वाद, कफ और पित तीनों ही दोशों को समाप्त करता है नित्य सुबह खाली पेट एवं रात्री को खाने के बाद गर्म पानी पीने से पेट की सभी समस्याइं खत्म होते हैं और गैस जैसी समस्याइं निकट भी नहीं आती हैं पिना शुरू कर दें इससे आपकी त्वचा संबंधी परिशानियां दूर हो जाएंगी किल मुहां से नहीं होंगे त्वचा चमकने लगेगी हर रोज गर्म पानी का सेवन करने से शरीर में बलड सर्कुलेशन तेजी से होता है हृदय भी स्वस्थ रहता है अगर कोई व्यक्ति पत्थरी की समस्या से परिशान है तो वह सुबह शाम दोनों समय भोजन करने के पास चात एक गलास गर्म पानी का सेवन आवश्य ही करें गले में टॉंसिल होने पर या गला खराब होने पर गर्म पानी पीने से या फिर उसमें एक चुट की नमक डाल कर करारे करने से गले की परिशानी में शिग्र आराम मिलता है नियमित रूप से सुबह खाली पेट और रात में खाने के बाद गर्म पानी के सेवन से कब्ज से रहत मिलती है गर्म पानी वजन घटाने में भी बहुत मददगार होता है रोज सुबह खाली पेट गर्म पानी में आधा निम्बू एवम एक चमच शहद मिला करके पीने से शरीर सलिम होता है हर रोज एक गलास गरम पानी में एक निम्बू का रस, काली मिर्च एवं काला नमक डाल कर पीने से पीट का भारी पन दूर होता है और भूख भी खुल करके आती है बुखार में गरम पानी पीना अधिक लाफ दायक होता है जो काम में गरम पानी पीने से बहुतारा मिलता है इससे कफ और सर्दी शिगर ही दूर हो जाते हैं तो दोस्तों ये थी आज की जानकारी आप सभी के लिए अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ते हैं एक और बेहदी महतोपून जानकारी को ले करके तब तक के लिए धन्यवाद नमस्कार दोस्तों